गाजा है ये, यहां जिंदगी बारूद से सनी है, कदम कदम पर मौत है, कोई भी सलामत नहीं। एशिया महाद्वीप के उसी हिस्से का यह मुल्क सीरिया है जिसकी शक्ल बारूदी प्रहार से बिगड़ रखी है। युद्ध का ताप झेल चुकी इन्हीं दोनों जैसा हाल bangladesh का होने वाला था। भारत के पड़ोसी देश में बहुत बड़े और खौफनाक कांड की साजिश रची गई थी। bangladesh को गाजा बनाने का प्लान था। ढाका को सीरिया जैसा खंडहर बनाया जाना था। sheikh hasina को गद्दाफी जैसी सजा दी जानी थी। सिर्फ पैंतालीस मिनट से बच गई शेख हसीना। जिस आग से bangladesh जला, जिस गुस्से से शेख मुजीब के पुतले ढहे, जिस आक्रोश से चटगांव में लाशें बिछी, वो अनायास नहीं था, ना ही वो आवाम की शेख हसीना से कोई नफरत। ये चिंगारी का खेल था जिसे भड़काया गया। आग भड़कने के बाद उसमें पेट्रोल छिड़का गया, पेट्रोल छिड़कने के बाद इसमें बेगुनाहों को झोंका गया। सैकड़ों जान खाक करने के बाद भी जब bangladesh के दुश्मनों को यह इत्मीनान नहीं हुआ कि शेख हसीना bangladesh छोड़ेंगी, तो उनके मर्डर का प्लान तैयार किया गया। bangladesh के कट्टर जमाती, bangladesh के सबसे कट्टर दुश्मन, देश की खुफिया एजेंसी, उसी मुल्क के आर्मी जनरल और खूंखार दहशतगर्दों ने ऑपरेशन गणभवन की प्लानिंग की थी। गणभवन को घेर कर शेख हसीना को भीड़ के हवाले करने की साजिश का पर्दाफाश किसी और ने नहीं, उनके बेटे सजीब वाजेद जॉय ने किया है। न्यूज अठारह इंडिया से एक्सक्लूसिव बातचीत में सजीब ने बताया कि ढाका के गणभवन में शेख हसीना की जान खतरे में थी।
आ, मेरी माँ कहाँ भी पॉलिटिकल असाइलम के लिए अप्लाई करे नहीं, ये सब बकवास है। आ, इस, इसका कोई डिसीजन नहीं लिया है। आ, हमारे माँ bangladesh में फिर जाते चाहती है, ये आज हो कल हो, एक दिन हमारी माँ bangladesh फिर जाएंगी।
sheikh hasina की जान कौन लेना चाहता था? आंदोलनकारी छात्रों को कौन गढ़भवन तक ले जा रहा था? हिंसक उपद्रवियों का सरगना कौन था? क्या ये ढाका के कट्टर जमाती थे? क्या हसीना की जान लेने के लिए दहशतगर्दों की घुसपैठ कराई गई थी? bangladesh की आर्मी और डिफेंस फोर्सेज में क्या कोई शेख हसीना का दुश्मन था? पांच अगस्त की तारीख को ढाका में जो हुआ वो जितना सनसनीखेज था उतना ही खौफनाक भी। इस डरावने घटनाक्रम के बीच भी शेख हसीना अपना देश छोड़ने को तैयार नहीं थी। चार अगस्त को bangladesh में हिंसा और उपद्रव में सौ की मौत हो गई थी। पांच अगस्त को आंदोलनकारियों ने ढाका के गढ़भवन पर धावा बोल दिया था। तब ढाका से दिल्ली दो अर्जियां पहुंची। पहली अर्जी में प्रधानमंत्री शेख हसीना को कुछ समय के लिए भारत आने की इजाजत मांगी गई थी। इसके कुछ देर बाद भेजी गई दूसरी अर्जी में bangladesh के अधिकारी मिलिट्री एयरक्राफ्ट के भारत में दाखिल होने के लिए क्लियरेंस मांगी। पांच अगस्त की सुबह शुरू हुआ यह हाई वोल्टेज ड्रामा दोपहर से पहले खूनी होने लगा। चार लाख की उग्र भीड़ ढाका की सड़कों पर थी। bangladesh के पीएम आवास की तरफ तेजी से बढ़ती भीड़ आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही थी। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक तब bangladesh के तीनों सेनाओं के प्रमुख और पुलिस के मुखिया ने शेख हसीना के आवास पर दस्तक दी। पीएम आवास पर तीनों सेना प्रमुखों ने शेख हसीना के इस्तीफा देने और देश छोड़ने की सलाह दी। उस वक्त वहां मौजूद शेख हसीना की बहन रेहाना को भी हालात की गंभीरता बताई गई, जिसके बाद रेहाना ने शेख हसीना से अकेले में बीस मिनट तक बात की, लेकिन शेख हसीना bangladesh से बाहर नहीं जाने पर अड़ी रही। आखिरकार आर्मी जनरल वकार उज जमान ने अमेरिका में रह रहे हसीना के बेटे वाजेद जॉय को फोन किया।
यहाँ कोई पुलिस नहीं है, यहाँ कोई आ, सुप्रीम कोर्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो इस वक्त हमारी माँ वो bangladesh छोड़ते छो, उनकी bangladesh छोड़ना का कोई इंटेंशन नहीं था।
बेटे के बार बार समझाने पर, यह बताने पर कि उनकी जान खतरे में है, दुश्मन देश और कई ताकतवर खुफिया एजेंसियों के खूंखार लोगों का दिमाग साजिश में लगा है, तब भी शेख हसीना मानने को तैयार नहीं हुई। लेकिन जब बेटे ने शेख हसीना को उन्नीस सौ पचहत्तर का इतिहास याद दिलाया तो उन्होंने लंबी चुप्पी के बाद सिर्फ जवाब में हां कहा।
उसके बाद ढाका से दिल्ली तक खलबली मच गई। शेख हसीना को ढाका से सुरक्षित निकालना आसान नहीं था। सेना की तरफ से शेख हसीना को पैंतालीस मिनट की डेडलाइन दी गई थी और इन सब के बीच में चार लाख की उग्र भीड़ को नफरती नारों से बेकाबू कर दिया गया था। हिंसक उपद्रवी कुछ भी करने को आमादा हो गए।
पांच अगस्त की दोपहर एक बजे शेख हसीना ने देश छोड़ने का मन बना लिया, लेकिन जाते जाते वो देशवासियों को एक संदेश देना चाहती थी, मगर bangladesh की आर्मी के कुछ जनरलों को यह भी मंजूर नहीं था।
शेख हसीना देश के नाम संबोधन की तैयारी कर रही थी, लेकिन लाइव ब्रॉडकास्ट वाला ट्रक पीएम आवास की जगह आर्मी चीफ के हेडक्वार्टर भेज दिया गया, जिससे साफ हो गया कि bangladesh में तख्ता पलट हो चुका है।
शेख हसीना के पास देश छोड़ने के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा था। उन्हें प्रधानमंत्री आवास से बारह गाड़ियों के काफिले के जरिए गणभवन के पीछे से निकाला गया, जहां प्रदर्शनकारी मौजूद थे। हालांकि सेना की बख्तरबंद गाड़ियों को प्रधानमंत्री की इस गाड़ी के काफिले को रास्ता बनाने के लिए लगाया गया था।
पीएम आवास से शेख हसीना को हेलीपैड ले जाया गया। वहां हेलीकॉप्टर के जरिए हसीना और उनकी बहन रेहाना एयरफील्ड पर पहुंची। फिर दोनों मिलिट्री एयरक्राफ्ट में बैठकर bangladesh से भारत के लिए उड़ान भरी। पांच अगस्त को करीब छह बजे Sheikh Hasina C one thirty transport aircraft से गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर पहुंची। भारत की मदद से bangladesh की प्रधानमंत्री की जान तो बच गई, लेकिन उनके देश से की जा रही साजिशें थमी नहीं है।
मोदी सरकार हमारे माँ की जान बचाए दी है, इसके लिए उन उनके प्रति हमारी आ, शुक्रिया है। लेकिन Awami League, without Awami League Bangladesh, इस इंडिया ईस्टर्न साइड में bangladesh कोई सिक्योरिटी नहीं रहेगा।
bangladesh में जारी उथल पुथल के बीच भारत में घुसपैठ की कोशिशें जारी हैं। बॉर्डर पर बुधवार को पांच सौ बांग्लादेशियों को बी एस एफ ने घुसपैठ से रोका। bangladesh में शेख हसीना की पार्टी आवामी लीग से जुड़े लोग खौफ में हैं। ज्यादातर भारत में घुसपैठ कर अपनी सलामती की गारंटी चाहते हैं। भारत में शरण की आस में किशनगंज बॉर्डर पर आए सैकड़ों बांग्लादेशियों को वापस लौटाया गया। bangladesh सरहद पर सीमा सुरक्षा बल सतर्क है। वहीं bangladesh में आवामी लीग के नेताओं ने शेख हसीना की दमदार वापसी का भी ऐलान किया है। आवामी लीग के कार्यकर्ताओं ने bangladesh के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान के मकबरे के सामने एकजुट होकर शेख हसीना को वापस लाने की कसम खाई है। आवामी लीग और उसके सहयोगी दलों ने हसीना के वतन वापसी तक आंदोलन करने का ऐलान भी किया है। इस बीच शेख हसीना के बेटे सजीब वाजेद ने एक वीडियो रिलीज कर बड़ा ऐलान किया है। वीडियो संदेश में